नमस्कार, दृष्टि आई.ए.एस के Today's GK प्रोग्राम में आपका स्वागत है। तो चलिए आज के सेशन की शुरुआत पिछले रिकैप से करते हैं। पहला सवाल है, नेशनल गर्ल चाइल्ड डे कब मनाया जाता है? उत्तर है 24 जनवरी। हाल ही में किस राज्य ने मुख्यमंत्री कृषक दुर्घटना कल्याण योजना को लागू करने की मंजूरी दी है? उत्तर है उत्तर प्रदेश। हाल ही में किस संस्था को 2020 के सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? उत्तर है disaster mitigation and management centre Uttarakhand. Carbon disclosure project यानी सीडीपी इंडिया एनुअल रिपोर्ट में भारत किस पायदान पर है? उत्तर है पांचवें। हाल ही में वैज्ञानिकों ने शेखर नाम से पुष्प की एक नई किस्म विकसित की है। यह नई किस्म किस पुष्प की है? उत्तर है गुलदाउदी। हाल ही में जारी ग्लोबल करप्शन परसेप्शन इंडेक्स 2019 में भारत किस पायदान पर है? उत्तर है अस्सीवें। हाल ही में तमिलनाडु के कुछ क्षेत्रों में निम्नलिखित में से किस कीट की वजह से नारियल की फसल को नुकसान पहुंचा है? इसका उत्तर है व्हाइट फ्लाई। खबरों में रहा प्लेटिपस नामक जीव आईयूसीएन की किस सूची में शामिल है? उत्तर है नियर थ्रेटेंड। हाल ही में जीना अकर किस देश की पहली महिला रक्षा मंत्री के साथ साथ अरब क्षेत्र की भी पहली महिला रक्षा मंत्री बनी हैं? उत्तर है Lebanon. Strandja memorial boxing tournament का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? इसका उत्तर है बुल्गारिया। तो चलिए पिछला अभ्यास प्रश्न देखते हैं। आपसे पूछा गया था कि खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2020 में कौन सा राज्य या केंद्र शासित प्रदेश शीर्ष पर रहा? ऑप्शन है महाराष्ट्र, हरियाणा, दिल्ली या फिर नागालैंड। खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2020 संपन्न हो गए हैं। गौरतलब है कि खेलो इंडिया के तीसरे संस्करण का आयोजन गुवाहाटी में किया गया था। इस कार्यक्रम में लगभग 6500 एथलीटों की भागीदारी देखी गई थी, जिससे वास्तव में एक भारत श्रेष्ठ भारत की भावना को बढ़ावा मिला। खेलो इंडिया को दो श्रेणियों मसलन यू सेवनटीन और यू ट्वेंटी वन में रखा गया था। आपको बता दें कि खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2020 में कुल दो सौ छप्पन मेडल्स के साथ महाराष्ट्र शीर्ष पर रहा। इसके बाद पदक तालिका में शीर्ष पाँच में हरियाणा, दिल्ली, कर्नाटक और उत्तर प्रदेश का स्थान रहा। वहीं दादर नगर हवेली, लक्षद्वीप, मेघालय और नागालैंड शून्य पदक के साथ सबसे निचले पायदान पर रहे। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए यानी महाराष्ट्र। आप में से कई लोगों ने इसका सही जवाब दिया है। आज के सेशन का पहला प्रश्न, राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन है 23 जनवरी, 24 जनवरी, 25 जनवरी या फिर 26 जनवरी। हर साल 25 जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है।
बता दें कि इस साल दसवां राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जा रहा है। वहीं इस बार के दिवस की थीम है electoral literacy for stronger democracy. Bharat के माननीय राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद इस अवसर पर दिल्ली कैंट के मानेकशा सेंटर में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया द्वारा आयोजित कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के तौर पर शामिल रहे। इस साल इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया अपनी सत्तरवीं वर्षगांठ मना रहा है। राष्ट्रीय मतदाता दिवस 2011 से हर साल 25 जनवरी को मनाया जाता है। बता दें कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की स्थापना 25 जनवरी 1950 को की गई थी। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी यानी 25 जनवरी। दूसरा प्रश्न, हाल ही में 2020 के लिए forum of the election management bodies of South Asia यानी F E M B O S A की अध्यक्षता किसने की? ऑप्शन है ओम प्रकाश रावत, सुनील अरोड़ा, अचल कुमार ज्योति या फिर नसीम जैदी। हाल ही में 2020 के लिए forum of the election management bodies of South Asia की अध्यक्षता chief election commissioner of India Shri Sunil Arora ने की है। इस बार फेमबोसा की दसवीं वार्षिक बैठक आयोजित की गई। बता दें कि मई 2012 में नई दिल्ली में आयोजित सार्क देशों के चुनाव प्रबंधन निकायों के प्रमुखों के तीसरे सम्मेलन में F E M B O S A यानी फेमबोसा की स्थापना की गई थी। अपने आठ सदस्यों के साथ यह लोकतांत्रिक दुनिया के एक बहुत बड़े हिस्से का प्रतिनिधित्व करता है और एक सक्रिय क्षेत्रीय संघ है। इसकी नौवीं वार्षिक बैठक सितंबर 2018 में ढाका में आयोजित की गई थी। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी यानी सुनील अरोड़ा। तीसरा प्रश्न, खबरों में रहा कारवार पोर्ट किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन है केरल, तमिलनाडु, कर्नाटक या फिर गोवा। हाल ही में कर्नाटक उच्च न्यायालय ने कारवार पोर्ट के कार्यों पर रोक लगाने का आदेश दिया है। बता दें कि उच्च न्यायालय द्वारा यह रोक सागरमाला परियोजना के तहत उत्तरी कन्नड़ा जिले के बैथकोल गांव में कारवार बंदरगाह पर लगाई गई है। गौरतलब है कि यह एक नेचुरल ऑल वेदर पोर्ट है और यह पोर्ट मोरमुगाओ और न्यू मैंगलोर पोर्ट जैसे दो प्रमुख बंदरगाहों के बीच स्थित है। तो आइए अब यहीं पर कर्नाटक की बात करते हैं। कर्नाटक छह राज्यों मसलन गोवा, महाराष्ट्र, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और केरल के साथ अपनी सीमा साझा करता है। वहीं इसका पश्चिमी तट अरब सागर से लगता है। कर्नाटक देश के प्रमुख दुग्ध उत्पादकों में से एक है। यह देश का ऐसा अग्रणी राज्य है जहां पन बिजली संयंत्र स्थापित किए गए हैं। कर्नाटक राज्य में विशेषकर बंगलुरु देश का सबसे बड़ा जैव भंडार भी है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन सी यानी कर्नाटक। चौथा प्रश्न, हाल ही में किस मंत्रालय ने सेल सर्विस पोर्टल लॉन्च किया है? ऑप्शन है पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्रालय, रक्षा मंत्रालय, भारी उद्योग एवं लोक उद्यम मंत्रालय या फिर खान मंत्रालय। केंद्रीय पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस एवं इस्पात मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने सेल सर्विस पोर्टल लॉन्च किया है। Steel authority of India limited यानी सेल के कर्मचारियों और उनके परिवारों के सामाजिक कल्याण की दिशा में स्वयंसेवी गतिविधियों में भाग लेने हेतु प्रोत्साहित करने के लिए सर्विस पॉलिसी का भी अनावरण किया गया है। बता दें कि सर्विस एक एम्प्लॉयर सपोर्टेड वॉलंटियरिज्म स्कीम है। सर्विस का मकसद शिक्षा, स्वास्थ्य, महिला रोजगार, स्थायी आय सृजन, दिव्यांगों की सहायता, स्वच्छता, पर्यावरण स्थिरता आदि पर ध्यान केंद्रित करना है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए यानी पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्रालय। पांचवा प्रश्न, निम्नलिखित में से किस समुद्री जीव की नई प्रजाति हाल ही में बंगाल की खाड़ी में खोजी गई है? ऑप्शन है कछुआ, मगरमच्छ, शार्क या फिर ईल। हाल ही में बंगाल की खाड़ी में ईल की नई प्रजाति का पता लगाया गया है। जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के तहत आने वाले एस्चुरिन बायोलॉजी रीजनल सेंटर यानी EBRC ने इस प्रजाति का पता लगाया। यह भारतीय तटीय क्षेत्र में पाई जाने वाली ऑफिस्थस वर्ग की आठवीं और बीते दो सालों में ओडिशा के गोपालपुर के समुद्री केंद्र द्वारा खोजी गई पांचवी नई प्रजाति है। इस प्रजाति का नाम ऑफिस्थस कैलाश चंद्रई भारतीय प्राणी सर्वेक्षण के निदेशक डॉक्टर कैलाश चंद्र के नाम पर रखा गया है। गौरतलब है कि डॉक्टर कैलाश चंद्र का भारतीय जीव वर्गीकरण के क्षेत्र में अहम योगदान रहा है। भारतीय प्राणी सर्वेक्षण केंद्र के ओडिशा स्थित केंद्र द्वारा वर्ष 2019 में समुद्री ईल की दो नई प्रजातियां खोजी गई थीं, जिनके नाम हैं जिम्नोथोरैक्स अंडमानेंसिस और जिम्नोथोरैक्स स्मिथी। समुद्री ईल की इस नई प्रजाति की खोज को प्राणी वर्गीकरण के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय वैज्ञानिक पत्रिका जूटाक्सा द्वारा भी स्वीकार किया गया है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी यानी ईल। छठवां प्रश्न, खबरों में रहा शब्द आर्किया क्या है? ऑप्शन है एक जलीय जीव, एक प्रकार का सूक्ष्म जीव, एक कीट या फिर कछुए की एक विलुप्त प्रजाति। आर्किया के संबंध में यह खबर इंडियन एक्सप्रेस में विस्तार से बताई गई है। पुणे स्थित National Centre for Microbial Resource, National Centre for Cell Science यानी NCMR NCCS ने एक प्रकार के नए सूक्ष्म जीव की खोज की है। इस जीव को आर्किया नाम दिया गया है। इस सूक्ष्म जीव की खोज राजस्थान स्थित सांभर साल्ट झील में की गई है। इस खोज का वर्णन International Journal of Systematic and Evolutionary Microbiology में भी किया गया था। NCCS के एक वरिष्ठ वैज्ञानिक डॉक्टर योगेश शौश के मुताबिक यह एकमात्र पत्रिका है जो नए माइक्रोबियल टैक्स के विवरण को प्रकाशित करती है। बता दें कि आर्किया सूक्ष्म जीवों का एक आदिम समूह है जो गर्म झरनों, ठंडे रेगिस्तानों और हाइपरसलीन झीलों जैसी जगहों में पनपता है। ये धीमी गति से बढ़ने वाले जीव हैं जो मानव आंत में भी मौजूद रहते हैं। ये एंटी माइक्रोबियल अणुओं के उत्पादन के लिए जाने जाते हैं।
साथ ही इन्हें पर्यावरण अनुकूल अपशिष्ट जल उपचार के अनुप्रयोगों में एंटीऑक्सीडेंट गतिविधि के लिए भी जाना जाता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी, यानी एक प्रकार का सूक्ष्मजीव। सातवां प्रश्न, हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति गणतंत्र दिवस के मुख्य अतिथि के रूप में भारत की यात्रा पर आए हैं? ऑप्शन है ब्राजील, दक्षिण अफ्रीका, इंडोनेशिया या फिर जापान। हाल ही में ब्राजील के राष्ट्रपति जेयर बोल्सोनारो भारत की चार दिवसीय यात्रा पर आए हैं। आपको बता दें कि इस बार के गणतंत्र दिवस परेड में वह मुख्य अतिथि के तौर पर शामिल होंगे। इस यात्रा के दौरान वह राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद और प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के साथ वार्ता करेंगे। वहीं वार्ता के बाद कई समझौतों पर हस्ताक्षर भी किए जाएंगे। तो आइए अब ब्राजील को देख लेते हैं। ब्राजील दक्षिण अमेरिका में स्थित एक देश है। पुर्तगाल से अपनी संप्रभुता हासिल करने के बाद 1822 में ब्राजील एक स्वतंत्र राष्ट्र बना था। इसकी राजधानी ब्राजीलिया और मुद्रा ब्राजीलियन रियाल है। ब्राजील 10 देशों के साथ अपनी भूसीमा साझा करता है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन ए यानी ब्राजील। आठवां प्रश्न, हाल ही में भारत ने किस देश को खसरा और रुबेला एमआर वैक्सीन की लगभग तीस हजार से अधिक खुराकें दी? ऑप्शन है थाईलैंड, ओमान, श्रीलंका या फिर मालदीव। हाल ही में भारत ने खसरे से निपटने के लिए मालदीव की मदद करने की बात कही है। इस मदद के तहत भारत ने मालदीव को खसरा और रुबेला एमआर वैक्सीन की लगभग तीस हजार से अधिक खुराकें दी हैं। भारत ने यह कदम मालदीव को खसरे के हालिया प्रकोप से निपटने में मदद करने के लिए उठाया है, जिसकी पहचान लगभग तीस सप्ताह पहले एक सरकारी अस्पताल में की गई थी। विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा मालदीव को खसरा मुक्त घोषित करने के लिए तीन से भी कम साल बाद इसका प्रकोप देखा गया है। इस संक्रामक वायरल इन्फेक्शन से अब तक छह व्यक्ति प्रभावित हो चुके हैं। तो आइए अब यहीं पर मालदीव को देख लेते हैं। मालदीव नाम दरअसल संस्कृत के मालद्वीप से निकला है, जिसका अर्थ होता है द्वीपों की माला। इसकी राजधानी माले है, जबकि इसकी अवस्थिति हिंद महासागर में है। मालदीव की आधिकारिक भाषा एक इंडो यूरोपीय भाषा है, जिसे धिवेही या मालदीवियन कहा जाता है। इसके अलावा अरबी, हिंदी और अंग्रेजी भी यहाँ बोली जाती है, जबकि इस्लाम मालदीव का राजकीय धर्म है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन डी यानी मालदीव। नौवां प्रश्न, सागरमाथा संवाद के पहले संस्करण का आयोजन कहाँ किया जाएगा? ऑप्शन है भूटान, नेपाल, अफगानिस्तान या फिर चीन। हाल ही में नेपाल ने देशों को सागरमाथा डायलॉग के लिए आमंत्रित किया है। बता दें कि सागरमाथा संवाद एक बहुहितधारक संवाद मंच है, जो वैश्विक, क्षेत्रीय और राष्ट्रीय महत्व के सबसे प्रमुख मुद्दों पर विचार विमर्श करने के लिए प्रतिबद्ध है।
इस संवाद अथवा संवाद का नाम दुनिया के सबसे ऊंचे पर्वत सागरमाथा यानी माउंट एवरेस्ट के नाम पर रखा गया है, जो दोस्ती का प्रतीक है, जिसका मतलब मानवता की भलाई और सामूहिक भलाई की धारणा को बढ़ावा देना है। आपको बता दें कि एक परमानेंट ग्लोबल फोरम के रूप में संवाद को 2019 में स्थापित किया गया था, जिसका मुख्यालय काठमांडू में है। सागरमाथा संवाद का पहला संस्करण 2 से 4 अप्रैल 2020 को काठमांडू में आयोजित किया जाएगा। वहीं संवाद की theme climate change, mountains and the future of the humanity रखी गई है। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी यानी नेपाल। दसवां प्रश्न, वी अधिबान और एस एल नारायणन का संबंध किस खेल से है? ऑप्शन है कुश्ती, शतरंज, तीरंदाजी या फिर गोल्फ। बी अधिबान और एस एल नारायणन का संबंध दरअसल शतरंज से है। हाल ही में इन दोनों ने जिब्राल्टर चेस फेस्टिवल की मास्टर कैटेगरी का तीसरा राउंड जीत लिया है। बी अधिबान और एस एल नारायणन के अलावा 2.5 अंक पर वैभव सूरी और कार्तिकेयन मुरली जैसे कुछ अन्य भारतीय भी शामिल हैं। तो इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन बी यानी शतरंज। तो चलिए आज का अभ्यास प्रश्न देखते हैं। हाल ही में किस राज्य के पर्यटन विभाग को संयुक्त राष्ट्र के विश्व पर्यटन संगठन ग्लोबल डेस्टिनेशन अवार्ड 2019 में इमर्जिंग ग्लोबल डेस्टिनेशन के रूप में सम्मानित किया गया है? ऑप्शन है उत्तराखंड, हरियाणा, केरल या फिर सिक्किम। तो कमेंट सेक्शन में इस अभ्यास प्रश्न का सही जवाब देना ना भूलें। अगले सेशन में कुछ नए प्रश्नों के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।